क्वेश्चंस हैंडल कर लिया, सवाल जवाब, सवाल जवाब हो गए हैं।
हम्म।
अब जब पैसा लेने की बारी आती है, चाहे हम प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं या ज्वाइनिंग के लिए, तो कोई आजकल पेमेंट है नहीं, प्रोडक्ट सेलिंग के लिए ही पेमेंट हम लोग लेते हैं, तो उस समय ज़्यादा मतलब ज़्यादातर लोग हेजिटेट करते हैं, ये बोल नहीं पाते कि जी पैसा दे दीजिए।
जी। हम्म। जी जी। सर लोग बोलते ही नहीं है, 90% लोग नहीं बोलते हैं।
हम्म।
और मैं जब प्लान दिखाता था ना सर, तो मैं जब मोटिवेट करता था, मतलब देखिए बहुत सिंपल बात है, अगर अगले व्यक्ति को आप पर्सनल कॉन्फिडेंस नहीं दिलाएंगे ना सर, तो ज्वाइन नहीं करेगा।
हम्म ओके।
जैसे आप कोई भी चीज़ खरीदने जाते हैं, कोई भी चीज़, मान लीजिएगा आप एक बाजार में चले गए कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम खरीदने के लिए, एक सिंपल सा चार्जर आपको खरीदना है मोबाइल के लिए, तो at the time of purchase आप सेल्समैन को एक जरूर पूछे, भाई अच्छा तो है ना,
हम्म। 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 हम्म हम्म।
ठीक तो है ना।
हम्म।
अगर सेल्समैन ने कह दिया देखिए आपके सामने मेरी कोई गारंटी नहीं है सर, तो क्या आप लेंगे सर?
हम्म। नहीं लेंगे।
नहीं नहीं। वो बोलेगा अरे सर एकदम बढ़िया चीज़ है, मैं बैठा हूं ना।
हम्म।
तो ये ये क्या है सर?
हम्म।
ये सेल्समैन का खुद का कॉन्फिडेंस।
हम्म।
इवन सर जब महिलाएं सब्जी तरकारी खरीदने जाती है ना, तो जैसे आलू खरीदना है तो वो सब्जी वाले को ही पूछते हैं भैया आलू अच्छे तो है ना, तो बोलते हैं अरे एकदम शक्कर जैसे मीठे, भाभी जी ले जाओ।
हम्म। हम्म हम्म।
<laughs> वो पर्सनल कॉन्फिडेंस दिलाना जरूरी है।
<laughs>
तो मैं जब फॉलोअप करता था और मुझे जब लगता था कि मेरा PROSPECT घबरा रहा है, मैं उसको सीधा एक सवाल पूछता था कि तुम्हें ये लग रहा है कि मैं तुम्हारी जेब से पैसे निकाल रहा हूं?
हम्म। हम्म।
ये सवाल मैं पूछता था।
अच्छा। हम्म।
और अगर ज्यादा तो बोलते नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, नहीं अगर लग रहा है तो बिल्कुल सही सोच रहे हो तुम, क्योंकि मैं तुम्हारी जेब से पैसे ही निकाल रहा हूं, क्योंकि मुझे पता है मैं कुछ गलत काम नहीं कर रहा हूं।
हम्म। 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 हम्म।
ये 2000, 3000 या 5000 का जो प्रोडक्ट आप परचेस कर रहे हैं, इससे आपकी जिंदगी बदल सकती है, दैट आई बिलीव.
हम्म। हम्म।
इसलिए मुझे कोई डर नहीं है कि मैं आपकी जेब से पैसे निकाल रहा हूं।
हम्म।
लोग डरते हैं सर, वो फियर है ना सर, वो बिलीफ नहीं है ना कि मैं जो कर रहा हूं वो 100% राइट।
हम्म। राइट राइट राइट।
जब मैं 100% कन्विंस्ड हूं तभी मैं किसी को कन्विंस कर सकता हूं ना।
हम्म। तो कन्विक्शन जरूरी है उसके लिए सबसे पहले, उस कन्विक्शन के साथ में फिर हम सामने वाले को बोल सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, बिल्कुल। ये ये सवाल खुद को पूछने की जरूरत है उन लोगों को जिनको डर लगता है कि मैं पैसा कैसे मांगूंगा, कि क्या आपने नेटवर्क मार्केटिंग को दिल से एक्सेप्ट किया है, क्या आपको लगता है कि ये सही बिजनेस है,
हम्म। हम्म। सामने वाले के लिए बेनिफिशियल है।
यस यस, अगर आपके मन में ये डाउट है तो फिर आपको अपलाइन के साथ बैठ के इसको सोल्व करना चाहिए, क्योंकि तब तक आप एकदम कॉन्फिडेंस से PROSPECT के सामने बात नहीं कर पाएंगे।
हम्म। हम्म।
और ये तो फीलिंग का बिजनेस है सर, जो मैं फील करता हूँ आपको फील हो जाता है सर, वो छुपा भी नहीं सकता आदमी, कुछ नहीं हो सकता।
हम्म। राइट। हम्म।
और दूसरा एक डर होता है कि अगर मना कर देगा तो, फियर ऑफ रिजेक्शन।
हम्म। राइट।
तो उससे क्या है कि फिर वो पीछे पीछे चला जाता है, ठीक है कल मिलते हैं, कल मिलते हैं।
हम्म।
कई बार तो क्या होता है सर, आपने इस टॉपिक को निकाला है तो मैं एक और मिस्टेक जो लोग करते हैं उसके ऊपर बात करना चाहूँगा।
हाँ प्लीज़ प्लीज़।
मेरे अपलाइन इस बात में मुझे बहुत डांटते थे, जब PROSPECT रेडी है ज्वाइन करने के लिए तब इसको और मोटिवेट करते हैं, और कहानी सुनाते हैं, और कहानी एक घंटा सुनते हैं, हाँ पका देते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। पका देते हैं उसको। हम्म।
और उसी केस में कई बार क्या होता है, अगला सोचता है कि अभी ज्वाइन नहीं किया है <laughs> और इतना पकना पड़ रहा है तो इसके बाद क्या होगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो सीधा ही पूछना है सर, और इसीलिए डिसीजन पूछने की भी एक प्रोसेस है सर। जैसे आपने ये ऑब्जेक्शन हैंडलिंग की बात की, तो ऑब्जेक्शन कब आता है?
सर।
जब हम डिसीजन पूछते हैं, उससे पहले तो नहीं आता है।
हम्म। राइट।
तो डिसीजन पूछने की भी एक प्रोसेस है, ठीक है ना।
हम्म।
जैसे आपने प्लान फिनिश किया, मैं मानता हूँ प्लान के तीन, तीन स्टेप है।
हम्म।
सबसे पहले बिगिनिंग, उसके बाद है जो मिडल पोर्शन है, आपकी कंपनी क्या है, आपके प्रोडक्ट क्या है, आपका पे आउट सिस्टम क्या है, जो इन जनरल आइडिया देते हैं हम।
हम्म। राइट। हम्म।
उसके बाद जो क्लोजिंग स्टार्ट होता है ना सर, वो सबसे पहले डिसीजन पूछने की प्रोसेस से स्टार्ट होता है कि आप बकायदा पूछिए उनसे डिसीजन और उनके सामने दोनों रास्ते खुले रखें, यस और नो के।
राइट। हम्म। ओके ओके। हम्म। अच्छा।
तो वो प्रोसेस सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब जी एग्जैक्टली सर, एग्जैक्टली।
प्लान का ही पार्ट है क्लोजिंग भी। ओके, तो इसको यूँ समझे सर, प्लान के तुरंत बाद हम क्लोजिंग करने का हमें प्रयास करना चाहिए, टाइम नहीं देना चाहिए सामने वाले को।
देखिए इसमें बस जी ऐसा भी नहीं है कि टाइम नहीं देने का हमारा कोई मकसद है, ऐसा भी नहीं है, लेकिन एक साइकोलॉजी है ना सर।
हम्म।
जैसे मान लीजिए कि आपने कल रात को एक बहुत बढ़िया मूवी देखा है और you are quite impress of that movie, आप बहुत अच्छा लगा आपको, जैसे आपने पिछले 10-20 साल में ऐसा कोई मूवी नहीं देखा है, तो आज आप आके ही दो चार लोगों से बात करेंगे जो आपके क्लोज फ्रेंड, अरे यार बहुत बढ़िया मूवी एक बार देखना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
किसी ने आपको पूछ लिया ये मूवी वत्सी आप कल देखने गए थे कैसा था, आपने बोला अमेजिंग, आपने नहीं देखा तो आप देख के आइए।
हम्म। हम्म।
अब 5 दिन बाद मैं आपको फिर फोन करता हूँ, सर आपने एक मूवी देखा था, आप बोलेंगे हाँ अच्छा है, एक बार देखना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
एक महीने बाद मैं आपको बोलूंगा कि आपने वो मूवी देखा था, आपने बोला ठीक है टाइम है तो देख लो।
हम्म।
Movie is the same
hmm right right right.
but the impression, वो जो इंप्रेशन है ना सर, वो धीरे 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 डल होती जाती है, क्योंकि हमारे दिमाग में तो रोज का इतना डाटा जा रहा है ना sir, every moment every second.
हम्म। Hmm. Yes, true true.
तो आपने अभी प्लान दिखाया है, अभी PROSPECT पूरी तरीके से मोटिवेटेड है, एक्साइटेड है, आप अभी ज्वाइन नहीं करा सकते तो बाद में ज्वाइन कराने के जो चांसेस है ना वो अभी की कंपैरिजन में कम हो जाते हैं।
Hmm. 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 हम्म।
मुझे लगता है सर ये जो फोर बेसिक है ना, जैसे कई लोग बोलते हैं ना ज़माना बदल चुका है, नेटवर्क मार्केटिंग का भी ज़माना बदल चुका है, मुझे लगता है इसको थ्री बेसिक कर देना चाहिए sir, list building, plan, list building, prospecting and plan show.
Hmm hmm hmm. Hmm. Okay.
मतलब closing is the part of plan show.
हाँ, ऑब्जेक्शन हैंडलिंग, क्लोजिंग सब उसी में आ जाएगी।
जी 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 sir, yes sir.
That's great, wonderful sir, बहुत प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आपके पास में है, जैसा डिस्ट्रीब्यूटर्स ने और डायरेक्ट सेलर्स ने लिखा है, व्यूअर्स ने लिखा है।